Hello friends, welcome back Civil Institute. दोस्तों, आज का संडे का दिन है और संडे के दिन में हर एक संडे, जब भी संडे आएगा, मैं आपको संडे Quiz Test दूंगा आपकी नॉलेज के लिए, आपकी नॉलेज की गेन के लिए। प्रैक्टिकली थ्योरेटिकली दोनों ही रहेंगे। तो उसमें क्या रहेगा, आपको जो आपकी स्किल है वो और शार्प होगी, स्किल आपकी डेवलप होगी और आपको पता चलेगा कि प्रैक्टिकली साइट पे क्या चीज़ होती है, क्या चीज़ नहीं होती। ठीक है, तो आपको इस टेस्ट से ये बेनिफिट होगा कि आप अपने वर्क में और स्किल हो जाओगे और आप इम्प्रूवमेंट करोगे, सैलरी में इम्प्रूवमेंट होगा, आपके काम में तेजी आएगी और बहुत सारी चीजें हैं जो ये टेस्ट हो जाने के बाद में आपको बहुत ही बेटर फील होगा, बेटर नॉलेज होगी आपकी। और भी चीजें दूंगा, बताऊंगा मैं आपको, जैसे सॉफ्टवेयर के बारे में, civil engineering के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर जरूरी है, क्या इंपॉर्टेंट है। आजकल एआई टूल्स और चैट जीपीटी भी आ रहा है, उसका भी यूज हो रहा है आज के डेट में, उसके बारे में भी मैं आने वाले टाइम में वीडियो लेकर आऊंगा, तो आप मेरे वीडियो में बने रहिएगा। और आज क्या होने वाला है कि, और देखो, मैं और मेरा चैनल हाफ मोनेटाइज हो गया है, उससे मेरे को ज्वाइन बटन मिल गया है। जो भी मेरा यूट्यूब फैमिली या कैंडिडेट मेरा उस बटन को ज्वाइन करेगा तो उसको ये बेनिफिट होगा कि मैं और भी चीजें जो ज्वाइन बटन करेगा मेरा, जो मेरे बटन को ज्वाइन करेगा उसमें दूंगा मैं, तो उसको एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा। उसके कुछ चार्जेस होते हैं, लेकिन कोई ज्यादा नहीं, छोटा सा चार्जेस है, जैसे 100-150 रुपए, इससे ज्यादा नहीं होगा, लेकिन मंथली चार्जेस रहता है उसमें। आप उसको ज्वाइन करोगे तो आपको और भी एक्सपीरियंस मिलेगा, और भी नॉलेजेबल चीजें मिलेंगी, और भी अच्छी अच्छी चीजें मिलेंगी। जो मैं वो स्पेशल कैंडिडेट्स होंगे मेरे, स्पेशल मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो होंगे, उनको मैं ही उन्हीं को दूंगा मैं, बाकी सबको नहीं दूंगा। बाकी सबका तो जो यूट्यूब में मैं स्टडी करा रहा हूँ, जो यूट्यूब में मैं टीचिंग करा रहा हूँ, वही उनको मिलेगा। ठीक है, तो अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मेरे वीडियो को लाइक कर लेना, ताकि आपको ऐसी वीडियो मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने ये 10 Quiz Test हैं, quiz क्वेश्चन है जो मैं आपको बताऊंगा, आपसे भी पूछूंगा मैं बीच बीच में, और आपको ये बताऊंगा मैं कि कैसे हम अपनी स्किल को डेवलप कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, how much length of steel reinforcement bar in metre. जो हम सरिया यूज करते हैं फील्ड के अंदर में, उसकी लेंथ कितनी होती है आपको पता होगा तो आप बताओ मेरे को, कमेंट्स में बताओ, अभी कमेंट्स करो मेरे को और डालो कि कितनी लेंथ होती है। बताओ, option 1, option A, B, C और डी, इनमें से कौन सी लेंथ होती है? ए है 13 मीटर, बी है 12 मीटर, सी है 13.5 मीटर या डी नन ऑफ this. जो सबसे पहले बताएगा उससे मैं बात करूंगा, डायरेक्ट कॉल करूंगा। मुझे अपना नंबर शेयर कर देना डिस्क्रिप्शन में, कमेंट्स में अपना नंबर शेयर कर देना, मैं उससे डायरेक्ट कॉल करूंगा। जो सबसे पहले ये बताएगा कि स्टील एनफोर्समेंट बार की कितनी लेंथ होती है। ये मैं आपको एक Quiz Test है, ये दे रहा हूं मैं आपको, आप मेरे को बताना कमेंट्स में। दूसरा क्वेश्चन का आंसर मैं बताऊंगा, पहले का नहीं बताऊंगा, पहले आपका ये टेस्ट मान के चलो कि कितना लेंथ होता है। दूसरा क्वेश्चन है, what is the standard size of ply. Ply जो हमारी आती है, जो हम शटरिंग में यूज करते हैं प्लाई को, उसका स्टैंडर्ड साइज क्या है? जब इंजीनियर्स मेकिंग कराते हैं तो उनको जरूर पता होगा। तो इसका पहला है ऑप्शन 4 फीट बाई 8 फीट, दूसरा है बी है इसका 3 फीट बाई 5 फीट, ठीक है, सी है इसका 4.1 बाई 8.1 फीट और डी है नन ऑफ this. तो इसका जो स्टैंडर्ड साइज है प्लाई, शटरिंग प्लाई का, वो है 4 बाई 8, 4 फीट बाई 8 फीट, ये इसका स्टैंडर्ड साइज है। तीसरा क्वेश्चन है what is the standard size of rib which is use in shuttering ply most in form work. जब फॉर्म वर्क में प्लाई के साथ में रिब को यूज करते हैं तो उसका स्टैंडर्ड साइज क्या होता है। पहला ऑप्शन है 2.1 इंची बाई 3.1 इंचेस, बी है 2 इंचेस बाई 3 इंचेस, सी है 2.05 इंचेस बाई 3.05 इंचेस और डी है नन ऑफ this. तो दोस्तों इसका जो स्टैंडर्ड साइज है वो 2 इंचेस बाई 3 इंचेस, ये स्टैंडर्ड साइज है रिब का, जो मोस्टली शटरिंग प्लाई में यूज होती है। और मैं बता दूं आपको कि एक प्लाई के अंदर में जो 2 इंची बाई 3 इंची की जो यूज होती है वो मोस्टली एक प्लाई के अंदर में 6 से 8 पीस यूज होती है। ये आपको किसी किताब में नहीं मिलेगा, मैं बता रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं आगे। What is the size of C channel which is use in form work mostly. वो कौन सा सी चैनल है जो मोस्टली शटरिंग जब हम करते हैं सी चैनल यूज करते हैं, मोस्टली यूज किया जाता है उस चैनल। उसमें साइज दे रखा है ए में 100 mm बाई 50 mm, बी है 50 mm बाई 150 mm, सी है 50 mm बाई 100 mm, सी डी है 150 mm बाई 50 mm। बताओ इन चारों में से कौन सा स्टैंडर्ड चैनल है जो हम यूज करते हैं शटरिंग के अंदर में मोस्टली यूज करते हैं। तो इसका सही आंसर है, जो इसका सही आंसर वो है सी 50 mm बाई 100 mm, इसको हम मोस्टली यूज करते हैं। तो देखो दोस्तों, पहले का नन ऑफ this, दूसरे का ए है 4 फीट बाई 8 फीट, तीसरे का हमारा बी है 2 इंची बाई 3 इंची और 4 का है हमारा सी 50 mm बाई 100 mm। ठीक है, ये इसके आंसर। पांचवा क्वेश्चन है what is the size of vitrified tile which is mostly use in construction work. वो कौन सी विट्रीफाइड टाइल है, कौन सा साइज है विट्रीफाइड टाइल का जो मोस्टली कंस्ट्रक्शन में यूज होता है। पहला है ए 500 बाई 600, बी है 500 mm बाई 500 mm, सी है 600 mm बाई 500 mm, डी है 600 mm बाई 600 mm। ठीक है, सॉरी ये जो है मीटर नहीं है, mm है, ठीक है ना, गलती से लिख गया है, आप करेक्ट कर लेना। ये 600 mm बाई 600 mm ये है, तो इसका सही आंसर है 600 बाई 600 mm, ये सही आंसर है इसका। ठीक है, छठा क्वेश्चन है what is the standard height of MS railing used in housing. जो हाउसिंग होती है, फ्लैट्स होते हैं, उनके अंदर में MS railing use होती है, MS railing बनती है, उसका स्टैंडर्ड साइज क्या है। ए है 1.5 मीटर, बी है 1.0 मीटर, सी है 1.2 मीटर और डी है नन ऑफ this. तो इसका सही आंसर है B, 1 metre, 1 metre mostly use होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what is the size of bricks which is used in construction. Bricks का क्या साइज है जो कंस्ट्रक्शन में यूज होती है। मैं स्टैंडर्ड या उसकी बात नहीं कर रहा, मैं थ्योरेटिकल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उस ब्रिक्स की बात कर रहा हूँ जो फील्ड के अंदर, कंस्ट्रक्शन फील्ड के अंदर यूज होती है, प्रैक्टिकली जो यूज होती है। ठीक है, तो ए आंसर है इसका 200 mm बाई 110 mm बाई 70 mm, सी है 210, डी है 230, डी है सी है 230 और डी है 215। तो इसका सही आंसर क्या है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, 230 mm by 115 mm by 75 mm। आप जब नापोगे तो करेक्ट साइज ही होगा, ठीक है, प्रैक्टिकल नापोगे ऑन एन एवरेज ये साइज निकल के आएगा जो हम कंस्ट्रक्शन में यूज करते हैं। आठवां क्वेश्चन है, what is the standard height of kitchen counter from FFL। जो हमारा किचन काउंटर में FFL बनता है, FFL जो किचन काउंटर हमारे फ्लैट में किचन काउंटर होता है, स्टैंडर्ड हाइट क्या है उसकी FFL से? तो दोस्तों उसकी स्टैंडर्ड हाइट है FFL से किचन काउंटर तक 840 mm। आप नापोगे किसी भी फ्लैट में या कहीं भी देखोगे आप तो 840 mm होती है FFL से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the standard size of glaze tile which is mostly use in construction work. First answer है इसका ए 200 बाई 200, बी है 200 बाई 200, सी है 300 बाई 200 और डी है 300 बाई 300। तो इसका क्या साइज है जो ग्लेज टाइल मोस्टली यूज होती है कंस्ट्रक्शन वर्क के अंदर में? तो इसका सही आंसर है डी 300 बाई 300, ठीक है। ये मीटर लग गया, गलत है, ये 300 बाई 300 mm है, mm के अंदर में है, ठीक है। तो ये सही आंसर है इसका 300 mm बाई 300 mm, मीटर गलत लिख गया, इसको करेक्ट कर लेना। 10वां क्वेश्चन है, what is the standard height of MS railing use in housing. ये मैंने पीछे बता दिया, इसका सही करेक्ट आंसर है बी है 1.0, ये इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है लेकिन आपकी नॉलेज के लिए बेटर है। इसका स्टैंडर्ड हाइट होता है MS railing का वो 1.0 मीटर है, ठीक है। तो दोस्तों अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हर संडे ऐसे ही Quiz लेकर आऊंगा मैं, और आज शाम को 7 बजे मैं ऑनलाइन आऊंगा। तो जो जो मेरे दोस्त मेरे सब्सक्राइबर जुड़ना चाहते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, मेरे से पूछ लेना। मैं आज 7 बजे ऑनलाइन रहूंगा यूट्यूब पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you, जय हिंद।